Hello friends, welcome to the channel Solution. आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे diosgenin का सेकंड पार्ट। इससे पहले पार्ट में हमने आपको बताया था diosgenin होता क्या है, मीन्स ये कहाँ से हमको ऑब्टेन होता है, इसका बायोलॉजिकल सोर्स, और इसके साथ one of the industrial production method of diosgenin. Means हमने टोटल जो थ्री मेथड्स मेंशन किए थे उसमें से एक मेथड जो कि एसिड हाइड्रोलिसिस मेथड को हमने एक्सप्लेन किया था फर्स्ट पार्ट में, और आज के इस वीडियो में हम other two method for the extraction of diosgenin और इसके अलावा इसका Estimation और यूटिलाइजेशन को एक्सप्लेन करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो लेफ्ट साइड में जो आप इमेज देख रहे हैं ये dioscorea deltoidea का प्लांट है जो कि Dioscoreaceae फैमिली को बिलोंग करता है, और राइट साइड में जो देख रहे हैं ये dioscorea deltoidea का फ्रूट है, और ये आप देख सकते हैं इस तरीके से ये लीव्स हैं dioscorea deltoidea का। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो ट्यूबर्स हैं ये dioscorea deltoidea का ड्राई ट्यूबर है। ये जो dioscorea deltoidea प्लांट है मेनली ग्रो करता है नॉर्थ वेस्टर्न हिमालयन रीजन में, जैसे from Kashmir, Punjab to Nepal, China, और ये ग्रो करता है in altitude of thousand to three thousand metre. इसको कल्टीवेट किया जाता है जम्मू कश्मीर और कुछ हिमाचल प्रदेश के पार्ट में इसको मेनली कल्टीवेट करते हैं। लगभग three to four year dioscorea deltoidea के प्लांट को यूज़ करते हैं उसके ट्यूबर्स को कलेक्ट करने के लिए for the isolation of diosgenin. तो इससे पहले पार्ट में हमने आपको बताया था Dioscorea deltoidea, Dioscorea composita and other species of Dioscorea के ट्यूबर्स में मेन केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट जो प्रेजेंट होता है वो है dioscin. और dioscin क्या है? It is a steroidal saponin glycoside. और आप यहाँ पे देख सकते हैं ग्लाइकोसाइड है, तो यहाँ पे ये जो है ग्लाइकोसाइड का एक ग्लाइकोन पार्ट है, मीन्स नॉन शुगर पार्ट है, और ये जो आप देख रहे हैं ये शुगर पार्ट है, मीन्स ग्लाइकोन पार्ट है ऑफ dioscin. तो ये जो शुगर पार्ट है आप ये देख सकते हैं ये ग्लूकोज है और ये दो रैमनोस मॉलिक्यूल यहाँ इसमें प्रेजेंट होता है एज अ ग्लाइकोन पार्ट, या कह सकते हैं sugar moiety of the dioscin. ये पहला रैमनोस और ये दूसरा रैमनोस मॉइटी है। और diosgenin क्या होता है? Diosgenin आप देख सकते हैं dioscin का ये aglycone पार्ट है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो हाइड्रोलिसिस के बाद जो शुगर पार्ट होता है यहाँ से रिलीज हो जाता है और यहाँ पे क्या बन गया OH, और यही क्या कहलाता है, यही aglycone part of dioscin is diosgenin. Diosgenin या dioscin ये स्टेरॉइडल कंपाउंड या स्टेरॉइडल की कैटेगरी में क्यों आता है? क्योंकि आप यहाँ पे देख सकते हो इस diosgenin और dioscin की स्ट्रक्चर में साइक्लोपेंटेनो पर हाइड्रोफिनांथ्रिन रिंग प्रेजेंट होता है। ये जो स्ट्रक्चर देख रहे हैं ये साइक्लोपेंटेनो पर हाइड्रोफिनांथ्रिन रिंग का है, और ये स्टेरॉइडल स्ट्रक्चर जो है स्टेरॉइडल कोर diosgenin dioscin में प्रेजेंट होता है। आप यहाँ पे देख सकते हो A B C and D. Cyclopentano पर हाइड्रोफिनांथ्रिन रिंग प्रेजेंट होने की वजह से diosgenin या dioscin स्टेरॉइडल की कैटेगरी के अंदर आता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं जब dioscin का हाइड्रोलिसिस होता है तो क्या होता है, यहाँ से जो है बॉन्ड ब्रेक होता है और बनता है diosgenin, और दो जो शुगर मॉइटी है means one glucose molecule and two molecule of rhamnose इस तरीके से यहाँ पे रिलीज होता है। तो this is D glucose and two molecule of L rhamnose split हो गया और diosgenin रिलीज हुआ, जो कि क्या है, aglycone पार्ट है। इसे bioactive steroidal sapogenin. Saponin या sapogenin क्या होते हैं इसे पहले पार्ट में हमने आपको एक्सप्लेन किया हुआ था। Diosgenin जो कि वाइट क्रिस्टलाइन नेचर का होता है, मेल्टिंग पॉइंट इसकी 204 टू 207 डिग्री सेल्सियस होता है और ये सोल्यूबल होता है ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स में, एसिटिक एसिड में एक्सेट्रा। नेक्स्ट आते हैं production of diosgenin. तो डिफरेंट हमने एक्सट्रैक्शन मेथड बताए थे, acid hydrolysis, alcoholic extraction method cum acid hydrolysis and fermentation cum acid hydrolysis. तो हमने एसिड हाइड्रोलिसिस के बारे में इससे पहले पार्ट में एक्सप्लेन किया हुआ था। तो नेक्स्ट आते हैं अल्कोहल एक extraction method, means alcohol extraction cum acid hydrolysis. तो बेसिक प्रिंसिपल क्या होता है diosgenin को एक्सट्रैक्ट करने का, diosgenin को आइसोलेशन का। तो dioscin का जो शुगर पार्ट होता है वो वाटर सोल्यूबिलिटी इम्पार्ट करता है और जो इनिशियली क्या करते हैं, जो tubers में जो dioscin glycoside प्रेजेंट है उसकी हाइड्रोलिसिस की जाती है मिनरल एसिड से, जिससे क्या होगा, जो diosgenin जो aglycone पार्ट होता है वो लिबरेट हो जाता है, अलग हो जाता है। और क्योंकि diosgenin जो है वो प्रैक्टिकली इनसॉल्यूबल होता है वाटर में, बट ये जो है नॉन पोलर सॉल्वेंट्स में इसकी सॉल्युबिलिटी होती है, तो नॉन पोलर सॉल्वेंट यूज़ करके हम diosgenin को आइसोलेट करते हैं। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, इस अल्कोहल एक्सट्रैक्शन मेथड में जो ड्राइड tubers रहते हैं उसको पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट किया जाता है और उसको फिर फाइनली पाउडर करके मिथनॉल के साथ या इथेनॉल के साथ हम एक्सट्रैक्ट करते हैं लगभग सिक्स टू एट आवर्स। इस एक्सट्रैक्शन से क्या होगा, उस ट्यूबर में डिफरेंट जो केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है इंक्लूडिंग dioscin, वो क्या होगा, वो एक्सट्रैक्ट आउट हो जाएगा और वो इथेनॉल या मिथेनॉल में सोल्यूबलाइज हो जाएगा। अब जब हम उसको फिल्टर करते हैं तो जो फिल्ट्रेट ऑब्टेन होगा, मीन्स जो अल्कोहलिक एक्सट्रैक्ट जो ऑब्टेन होगा उसको हम कंसंट्रेट करते हैं जो सिरपी लिक्विड। कंसंट्रेट करने के बाद हम उसको हाइड्रोलाइज करते हैं। अब क्योंकि उस मिथेनॉलिक और इथेनॉलिक एक्सट्रैक्ट में सोल्यूबल फॉर्म में अभी क्या प्रेजेंट है, dioscin प्रेजेंट है। अब ये dioscin से हमको diosgenin लिबरेट करना है तो हम dioscin की हाइड्रोलिसिस करेंगे। हाइड्रोलिसिस करते हैं in the presence of mineral acid to normal H C L और sulphuric acid for two to twelve hour. इससे क्या होगा, diosgenin जो है प्रैक्टिकली इनसॉल्यूबल होता है वाटर में, तो वो 85% जो क्रूड diosgenin है वो प्रेसिपिटेट आउट हो जाता है और इस प्रेसिपिटेटेड diosgenin को फिर कलेक्ट करते हैं बाय the filtration and उसको वाटर के साथ वॉश किया जाता है। अब अगेन हम diosgenin जो कि क्रूड फॉर्म है, मतलब कि ये इम्प्योर फॉर्म है, मीन्स इसके अदर केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट की भी इम्प्योरिटीज़ है, तो इसको प्यूरिफाई किया जाता है बाय the recrystallization method से with the help of alcohol. तो ये जो अल्कोहलिक एक्सट्रैक्शन मेथड होते हैं इसके कुछ डिसएडवांटेज हैं, जैसे कि जो है अनसेचुरेटेड जो sapogenin होते हैं, sapogenin means saponin glycoside का जो aglycone पार्ट होता है उसको हम sapogenin बोलते हैं, वो क्विकली डिकम्पोज हो जाता है इनटू स्पायरोस्टेडिन में। और इस मेथड से जो गमी मटेरियल जो फॉर्म हो जाते हैं और ये टाइम कंज्यूमिंग भी है। और ये जो शॉर्ट कमिंग है, मीन्स ये जो डिसएडवांटेज है, उसको हम ओवरकम कर सकते हैं by treating the hydrolyzed extract with lime or other alkalis to remove the phenolic and other color impurities. Means जो hydrolyzed हमने जो किया हुआ है, hydrolyzed product है या hydrolyzed extract है, उसको हम lime या alkali से बेसिफाई किया जाता है ताकि इसमें जो phenolic और other colored impurities हैं वो remove हो जाए। Next, fermentation cum acid hydrolysis. Step by step क्या किया जाता है, सबसे पहले हम फ्रेश रूट कलेक्ट करते हैं, हैमर से इसको स्मैश करके दो दिन के लिए उसको फर्मेंटेशन के लिए रख दिया जाता है इन द फर्मेंटर, और ये कह सकते हैं फर्मेंटेशन बिन में। और उसके बाद फर्मेंटेड जो ड्रग है हमारे पास उसको ड्राई किया जाता है, मीन्स हम सन ड्राई करते हैं और इसको मॉइस्चर जो भी प्रेजेंट है उसको रिमूव करने के लिए up to seven to eight percent. और जो फर्मेंटेड जो ड्रग है वो ड्राई होने के बाद उसको उसको हम मिनरल एसिड के साथ डाइल्यूट एसिड जैसे कि डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड या डाइल्यूट एच सी एल के साथ उसको हाइड्रोलाइज करते हैं। और, और जो हाइड्रोलाइज ड्राई ड्रग है उसको न्यूट्रलाइज किया जाता है लाइम से जो कि स्ट्रॉन्ग बेस है, और उसके बाद वाटर से उसको वॉश किया जाता है। तो जो एसिड फ्री हाइड्रोलाइज्ड मास है, मीन्स जो हाइड्रोलाइज्ड जो ड्राइड ड्रग है या ड्राइड पाउडर कह सकते हैं, जो कि अब क्या है एसिड फ्री हो चुका है। अब उस ड्राइड पाउडर ड्रग के अंदर जो dioscin था वो हाइड्रोलाइज होके अब diosgenin में कन्वर्ट हो गया है। अब उसी diosgenin को हमको एक्सट्रैक्ट आउट करना है, तो हम ऐसे सॉल्वेंट लेंगे जिसमें diosgenin सोल्यूबल होता है। तो हम क्या करते हैं, एसिड फ्री हाइड्रोलाइज्ड जो ड्राइड ड्रग है उसको हेप्टेन के साथ एक्सट्रैक्ट करते हैं, तो हेप्टेन में वो diosgenin जो है सोल्यूबलाइज होके हेप्टेन में आता है और उस हेप्टेन से हम diosgenin को ऑब्टेन कर सकते हैं। इसके बाद थर्ड है एसिड हाइड्रोलिसिस मेथड, तो उसको हमने डिटेल इससे पहले पार्ट में एक्सप्लेन किया है। तो इस मेथड का एडवांटेज क्या होता है, एसिड हाइड्रोलिसिस मेथड का लेस टाइम कंज्यूमिंग होता है और प्योर कंपाउंड हमको ऑब्टेन होता है, ईजी होता है परफॉर्म करने के लिए और गमी मटेरियल फॉर्म नहीं होता है एसिड हाइड्रोलिसिस मेथड जैसे कि अल्कोहल एक्सट्रैक्शन मेथड में फॉर्म हो रहा था, इस मेथड में नहीं होता है। इसके बाद नेक्स्ट utilization of diosgenin. तो diosgenin जो कि यूज़ किया जाता है as a precursor for the synthesis of steroidal compound, बहुत सारे स्टेरॉइडल कंपाउंड्स के सिंथेसिस के लिए diosgenin को as a precursor means as a starting material use करते हैं। मीन्स क्या किया जाता है, आफ्टर आइसोलेशन मीन्स diosgenin को आइसोलेट करने के बाद सबसे पहले उसको कन्वर्ट किया जाता है इनटू सिक्सटीन डिहाइड्रोप्रेग्नेनोलोन एसिटेट में कन्वर्ट करते हैं और यही जो मॉलिक्यूल है फिर प्रिकर्सर के एज अ प्रिकर्सर यूज़ करते हैं बहुत से स्टेरॉइडल कंपाउंड्स के सिंथेसिस के लिए, जैसे कि corticosteroids, pregnant, sexual hormones, in the preparation of oral contraceptives as well as the other steroidal drugs जैसे कि स्पायरोनोलैक्टोन जो कि क्या है, जो कि पोटेशियम स्पैरिंग डायरेटिक होता है, जो कि स्टेरॉइडल नेचर का होता है, इसको प्रिपेयर किया जाता है बाय सेमी सिंथेसिस।
तो कॉर्टिकोस्टेरॉइड में जैसे कि कॉर्टिसोन, हाइड्रोकॉर्टिसोन, प्रेडनिसोलोन, प्रेगनेंस में progesterone, 17 alpha hydroxy progesterone, androstanes में आते हैं जैसे कि testosterone, methyl testosterone, 19 nor steroid such as estrone. तो ये इनके सिंथेसिस के लिए diosgenin as a precursor use किया जाता है। और इसके अलावा diosgenin को यूज़ करते हैं for the treatment of rheumatoid arthritis and it is also used in the natural hormone replacement therapy. तो ये हो गया utilization of diosgenin. इसके बाद next estimation of diosgenin, means diosgenin का क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव एनालिसिस की जाती है बाय डिफरेंट मेथड। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे लिखा है identification of diosgenin by chemical identification method. तो यहाँ पे जो केमिकल टेस्ट अप्लाई करते हैं वो है लिबरमैन बर्चर टेस्ट, जो कि स्पेसिफिक होता है स्टेरॉयडल कंपाउंड्स के लिए। इसमें हम सैंपल लेते हैं और क्लोरोफॉर्म इसमें ऐड किया जाता है। क्लोरोफॉर्म में इसको सोल्यूबलाइज करने के बाद उसके बाद एसिटिक एनहाइड्राइड ऐड करते हैं और कुछ ड्रॉप कंसनट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड का ऐड करते हैं। तो ब्लू ग्रीन से रेड ऑरेंज कलर आता है, इसका मतलब उस सैंपल में diosgenin जो कि स्टेरॉइडल कंपाउंड है वो प्रेजेंट है। इसके बाद नेक्स्ट साल्कोवस्की रिएक्शन, इसमें हम क्या करते हैं, सैंपल क्लोरोफॉर्म ऐड किया जाता है एंड कंसनट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड। तो chloroform layer show red colour and the acidic layer shows greenish fluorescence. This is the Salkowski test. इसके बाद next TLC and HPTLC. TLC means thin layer chromatography and HPTLC means high performance thin layer chromatography. तो क्रोमेटोग्राफिक मेथड से भी हम diosgenin की क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव एनालिसिस करते हैं। क्वालिटेटिव एनालिसिस मीन्स उसके प्रेजेंस को आइडेंटिफाई करना, मीन्स उस सैंपल में diosgenin प्रेजेंट है या नहीं है उसको चेक करना, और क्वांटिटेटिव एनालिसिस मीन्स diosgenin कितने अमाउंट में प्रेजेंट है उसके कंसंट्रेशन को डिटरमाइन करना, that is known as quantitative analysis. Thin layer chromatography से किस तरीके से diosgenin को आइडेंटिफाई किया जाता है किसी भी सैंपल में। थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी के लिए जो हम स्टेशनरी फेस यूज़ करते हैं वो है सिलिका जेल 60। मोबाइल फेस जो यूज़ किया जाता है वो है toluene ethyl acetate in the ratio seven ratio three. Sample किस तरीके से प्रिपेयर करते हैं हम, जो पाउडर ड्रग लेंगे उसको रिफ्लक्स किया जाता है किसके साथ, 50 M L of 10% H C L, 2 घंटे के लिए हम रिफ्लक्स करते हैं। रिफ्लक्स करने के बाद जो हमको मार्क ऑब्टेन होगा, मार्क मीन्स जो ड्राइड हाइड्रोलाइज्ड पाउडर ड्रग है उसको वॉश किया जाता है with 20 M L of dilute sodium carbonate solution और उसके बाद उसको वाटर से वॉश करते हैं टू मेक इट न्यूट्रल। और इसके बाद मार्क को एक्सट्रैक्ट करते हैं सॉल्वेंट ईथर से, 3 पोर्शन ऑफ 25 M L of solvent ether means 25 M L solvent ether से 3 टाइम्स हम ईथर के साथ एक्सट्रैक्ट करते हैं मार्क को, और इसके बाद उसको कंसंट्रेट किया जाता है ईथर एक्सट्रैक्ट को, और ईथर एक्सट्रैक्ट को कंसंट्रेट करने के बाद एक्सट्रैक्ट को हम डिसॉल्व करते हैं 2 एम एल ऑफ क्लोरोफॉर्म के साथ।
इसके बाद स्टैंडर्ड किस तरीके से प्रिपेयर करते हैं, हम 1 एम जी स्टैंडर्ड diosgenin लेते हैं, उसको 1 एम एल क्लोरोफॉर्म में डिसॉल्व किया जाता है। नेक्स्ट डिटेक्शन किस तरीके से करते हैं, anisaldehyde sulphuric acid reagent spray करके हम हीट करते हैं प्लेट को at 110 degree Celsius. Dark green colour का स्पॉट आएगा at the R F value means retention factor 0.37 में, which is correspond to the diosgenin in both the reference and test solution. तो किस तरीके से थ्री लेयर क्रोमेटोग्राफी परफॉर्म किया जाता है फॉर द आइडेंटिफिकेशन, तो हम टी एल सी प्लेट लेते हैं। टी एल सी प्लेट या तो ग्लास प्लेट या तो एल्यूमिनियम जो प्लेट है उस पर एड्सॉर्बेंट को कोट कर दिया जाता है। एड्सॉर्बेंट जो कि कहलाता है स्टेशनरी फेस, हमने यहाँ पे लिखा लिया हुआ है सिलिका जेल 60। और इसके बाद हम स्पेसिफिक पॉइंट पे हम सैंपल जो प्रिपेयर किया था और जो स्टैंडर्ड प्रिपेयर किया था हम इसको यहाँ पे स्पॉट कर देते हैं। ये हमने यहाँ पे स्टैंडर्ड स्पॉट किया हुआ है और यहाँ पे एक सैंपल स्पॉट कर देते हैं एक जगह। अब उसके बाद नेक्स्ट डेवलपिंग चैम्बर में इस टीएलसी प्लेट को ट्रांसफ़र कर देते हैं। डेवलपिंग चैम्बर मीन्स इस चैम्बर में हमने मोबाइल फेस मीन्स जो हमने सॉल्वेंट लिया हुआ था उस मोबाइल फेस को इसमें रख, रख देते हैं पहले से ही for the saturation of this chamber. Saturation means इस चैम्बर को मोबाइल फेस के वेपर से कम्प्लीटली सैचुरेट होने के लिए पहले से ही रख दिया जाता है। अब ये जो सैचुरेटेड चैम्बर है इसको हम डेवलपिंग चैम्बर बोलते हैं, इसमें हम इस टीएलसी प्लेट को ट्रांसफ़र करते हैं डेवलप होने के लिए। तो यहाँ पे जो हमने स्पॉट लगाया हुआ था तो मोबाइल फेस कैपिलरी एक्शन के थ्रू जो है उसका मूवमेंट होगा टूवर्ड्स अपवर्ड। स्पेसिफिक डिस्टेंस तक हम सॉल्वेंट को रन करते हैं और इसके बाद मोबाइल फेस के साथ ये जो स्पॉट हमने लगाया था ये भी मूव करेगा और जो सैंपल में डिफरेंट केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट ये केमिकल मिक्सचर्स है इंक्लूडिंग diosgenin वो भी मोबाइल फेस के साथ रन करेंगे, मीन्स प्लेट के ऊपर मूव करेंगे। और स्पेसिफिक डिस्टेंस में सॉल्वेंट को मूव करने के बाद हम इस टीएलसी प्लेट को इस चैम्बर से रिमूव करते हैं और इस टीएलसी प्लेट में फिर स्प्रे किया जाता है एनिसल्डिहाइड सल्फ्यूरिक एसिड रिएजेंट जो कि डिटेक्टिंग रिएजेंट है जिससे हम स्पॉट को विजुअलाइज कर सकते हैं। डिटेक्टिंग रिएजेंट स्प्रे करने के बाद जहाँ पे हमने स्टैंडर्ड स्पॉट किया हुआ था यहाँ पे हमको एक सिंगल मॉलिक्यूल दिखेगा। ये जो स्पॉट है ये किसका है, ये स्टैंडर्ड diosgenin का है। सिंगल स्पॉट इसलिए आया क्योंकि यहाँ पे diosgenin it is a single molecule और यहाँ जहाँ पे हमने सैंपल स्पॉट किया हुआ था यहाँ पे मोर देन वन स्पॉट दिखेंगे क्योंकि सैंपल में diosgenin के अलावा other chemical, uh, constituent, other chemical impurities भी प्रेजेंट है। तो यहाँ पे जो स्पॉट आएगा, ये जो आप स्पॉट देख रहे हैं corresponding to the standard spot, ये क्या होता है, ये diosgenin का है। वो किस तरीके से आइडेंटिफाई करते हैं, by calculating the R F value. R F value किस तरीके से कैलकुलेट किया जाता है, आर एफ वैल्यू का जो फॉर्मूला होता है, distance travelled by the solute divided by distance travel by the solvent. तो यहाँ पे डिस्टेंस मेज़र किया जाता है, सॉल्वेंट कितना डिस्टेंस रन किया फ्रॉम जहाँ से हमने स्पॉटिंग की थी और डिफरेंट जो सॉल्यूट है वो कितना रन किया। तो जो ग्रीन स्पॉट आता है corresponding to the standard diosgenin, जिससे हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि हमारे सैंपल में diosgenin प्रेजेंट है by comparison with the R F value of the standard diosgenin. तो distance travel by the solute, जो भी स्टैंडर्ड का अगर आर एफ वैल्यू निकालते हैं तो स्टैंडर्ड स्पॉट जितना रन किया, स्पॉट का distance, uh, from the initial line divided by distance travel by the solvent कितना रन किया। सेम हम यहाँ पे सैंपल के जो डिफरेंट स्पॉट्स आए हैं उसमें ये जो ग्रीन स्पॉट है उसका डिस्टेंस जो है मेज़र किया जाता है, जो ग्रीन स्पॉट है उसका divided by distance travel by the solvent. तो जैसा हमने आपको बताया था जो आर एफ वैल्यू है 0.37 है corresponding to the standard diosgenin. तो इस तरीके से स्टैंडर्ड के आर एफ वैल्यू को कंपेयर करके हम किसी भी सैंपल में diosgenin को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। H P T L C method, high performance thin layer chromatography. तो इसमें जो स्टेशनरी फेस यूज़ किया जाता है वो silica gel F two fifty four, means इस सिलिका जेल में फ्लोरेसेंट मटेरियल ऐड कर दिया गया है जो कि फ्लोरेसेंस होता है 254 नैनोमीटर पे। उसके बाद जो मोबाइल फेस यूज़ किया जाता है is the mixture of toluene, ethyl acetate and formic acid in the ratio five ratio four ratio one. और सैंपल और स्टैंडर्ड प्रिपेयर किया जाता है। जो हम स्टैंडर्ड प्रिपेयर करते हैं वो 6, अ, जो है ग्रेजुअल इंक्रीज इन कंसंट्रेशन में स्टैंडर्ड diosgenin प्रिपेयर किया जाता है। ग्रेजुअल इंक्रीजिंग कंसंट्रेशन जैसे कि एग्जांपल, अ, 2 माइक्रोग्राम पर एम एल, फिर 4, फिर 6, फिर 8, 10, 12। तो इस तरीके से इंक्रीजिंग कंसंट्रेशन के 6 डिफरेंट कंसंट्रेशन के स्टैंडर्ड diosgenin सॉल्यूशन प्रिपेयर किए जाते हैं इन द क्लोरोफॉर्म। और जिस सैंपल में हमको diosgenin के अमाउंट को डिटरमाइन करना है उस सैंपल का भी सोल्यूशन बनाया जाता है। और हम डिटेक्शन करते हैं by para anisaldehyde sulphuric acid detecting reagent में। और डेंसिटोमीटर स्कैनिंग की जाती है एट द वेवलेंथ 450 नैनोमीटर। तो इसमें क्या किया जाता है, सबसे पहले हम जो pre coated silica gel F two fifty four H P T L C जो प्लेट है उसमें सबसे पहले अप्लाई करते हैं, स्टैंडर्ड diosgenin को अप्लाई किया जाता है with a gradual increasing concentration. Means हमने जो डिफरेंट जो कंसंट्रेशन के इंक्रीजिंग कंसंट्रेशन के diosgenin पे बनाए हुए हैं उसको अप्लाई करते हैं। और जो हमारा टेस्ट सैंपल हमने जो बनाया है जिसमें diosgenin के कंसंट्रेशन को डिटरमाइन करना है उसको भी अप्लाई किया जाता है। और H P T L C plate में सैंपल और स्टैंडर्ड सॉल्यूशन अप्लाई करने के बाद हम उसको ट्रांसफ़र करते हैं डेवलप होने के लिए into the H P T L C chamber, जिसमें हमने मोबाइल फेस ऐड कर दिया था for the saturation. Means saturated H P T L C.
चैम्बर में टीएलसी प्लेट डेवलप होने के बाद टीएलसी प्लेट को चैम्बर से रिमूव किया जाता है, उसको ड्राई करते हैं और डेरिवेटाइज किया जाता है एनिसल्डिहाइड सल्फ्यूरिक एसिड रिएजेंट से। तो एनिसल्डिहाइड सल्फ्यूरिक एसिड रिएजेंट से डेरिवेटाइज करने पे diosgenin क्या डेवलप करेगा, pinkish blue colour spot develop होगा। तो ये डेरिवेटाइज जो प्लेट है उसको स्कैन किया जाता है डेंसिटोमीटर में, 450 नैनोमीटर पे स्कैन करते हैं और डिफरेंट जो पीक होता है उसको ऑब्जर्व किया जाता है। और यहाँ पे जो डेरिवेटाइज प्लेट को आ, हम यहाँ पे एक सोर्स क्या होता है, यहाँ पे टंगस्टन हैलोजन सोर्स यूज़ किया जाता है और कैलिब्रेशन कर्व बनाया जाता है। इस सैंपल में diosgenin को क्वांटिफाई करने के लिए, मीन्स उसके अमाउंट को, कंसंट्रेशन को डिटरमाइन करने के लिए हम जो स्टैंडर्ड diosgenin के सोल्यूशन बनाए थे उनके जो डिफरेंट पिक्स आए हैं उन peak area versus concentration graph बनाया जाता है और उससे फिर diosgenin के कंसंट्रेशन को डिटरमाइन करते हैं बाय एक्स्ट्रा प्लॉटिंग। तो किस तरीके से कैलिब्रेशन कर्व बनाते हैं हम, concentration versus peak area, concentration X axis में और पिक एरिया वाई एक्सिस में रखा जाता है। तो हमने जो स्टैंडर्ड diosgenin solution बनाए थे of gradual increasing concentration means two microgram, four, six, eight, ten, twelve for example, तो इनके जो डिफरेंट पिक एरिया है आफ्टर डेंसिटोमेट्रिक स्कैनिंग तो उसको प्लॉट किया जाता है। जैसे कि टू माइक्रोग्राम का तो टू माइक्रोग्राम का जो भी करस्पॉन्डिंग पिक एरिया उसको यहाँ पे प्लॉट करते हैं, और four microgram, six microgram, eight microgram, ten and twelve. उसके बाद इस तरीके से जो भी लीनियर कर्व प्लॉट किया जाता है और हमारे टेस्ट सॉल्यूशन में जो diosgenin का पिक एरिया आया है, मान लो 550 आया हुआ है, तो इस 550 में एक्स्ट्रा हम प्लॉट करते हैं। यहाँ पे 550 को अगर एक्स्ट्रा प्लॉट किया जाए और इस कैलिब्रेशन कर्व में जहाँ पे वो इंटरसेप्ट करता है उस इंटरसेप्ट पोजीशन पे अगेन हम इस तरीके से एक्स्ट्रा प्लॉट करते हैं। एक्स्ट्रा प्लॉट करने पे जहाँ पे इस एक्स एक्सिस में जहाँ पे वो इंटरसेप्ट करेगा, पे मान लो ये इंटरसेप्ट किया 8.7 पे, तो क्या होगा concentration, concentration of diosgenin in the given sample is 8.7 microgram per ml। तो इस तरीके से हम calibration curve of peak area under curve versus concentration of standard diosgenin की मदद से हम किसी भी सैंपल में diosgenin के कंसंट्रेशन को डिटरमाइन कर सकते हैं। Next method UV standard curve method. UV spectroscopy method से भी हम diosgenin को एस्टिमेट कर सकते हैं। तो क्या किया जाता है, सॉल्यूशन ए प्रिपेयर किया जाता है। सॉल्यूशन ए मीन्स 0.5 एम एल para anisaldehyde लेते हैं, उसको 99.5 एम एल इथाइल एसीटेट में डिसॉल्व किया जाता है। तो ये हुआ सॉल्यूशन ए। दूसरा सॉल्यूशन बी जिसमें 50 एम एल सल्फ्यूरिक एसिड को 50 एम एल इथाइल एसीटेट में मिक्स किया जाता है। तो ये हो गया सॉल्यूशन ए और सॉल्यूशन बी प्रिपेयर करने के बाद हम टेस्ट सैंपल प्रिपेयर करते हैं। जो टेस्ट सैंपल जिसमें हमको diosgenin को एस्टिमेट करना है, तो diosgenin हम टेस्ट सैंपल को डिसॉल्व करते हैं टू एम एल इथाइल एसीटेट में और इसके बाद उसमें एक एम एल रिएजेंट डाला जाता है रिएजेंट ए और बी एक एक एम एल डाला जाता है और स्टिर करते हैं। स्टिर करने के बाद उसके टेम्परेचर को 60 डिग्री मेंटेन किया जाता है 10 मिनट के लिए कलर डेवलप करने के लिए। कलर डेवलप होने के बाद उस टेस्ट सैंपल को हम कूल करते हैं एट 25 डिग्री सेल्सियस और हम यूवी स्पेक्ट्रोस्कोपी में एब्जॉर्बेंस को मेज़र किया जाता है उस टेस्ट सैंपल के एब्जॉर्बेंस को at 430 nanometre using ethyl acetate as a blank. और इसमें भी हम कैलिब्रेशन कर्व बनाते हैं। कैलिब्रेशन कर्व बनाया जाता है of standard diosgenin of known concentration means 2 से लेके 70 माइक्रोग्राम पर एमएल तक डिफरेंट इंक्रीजिंग कंसंट्रेशन में diosgenin के प्रिपरेशन बनाया जाते हैं स्टैंडर्ड diosgenin के इथाइल एसीटेट में, और उसके बाद कैलिब्रेशन कर्व बनाया जाता है to determine the concentration of diosgenin in unknown sample. तो सेम यहाँ पे भी कैलिब्रेशन कर्व जो है ड्रॉ करते हैं, लेकिन यहाँ पे जो कैलिब्रेशन कर्व ड्रॉ किया जाता है वो कंसंट्रेशन वर्सेस एब्जॉर्बेंस होता है और सेम कॉन्सेप्ट यहाँ पे अप्लाई होता है, मीन्स यहाँ पे पिक एरिया की जगह एब्जॉर्बेंस लिया जाता है। तो जो हमने स्टैंडर्ड diosgenin के जो इंक्रीजिंग कंसंट्रेशन के जो नोन डाइल्यूशन या नोन सॉल्यूशंस बनाए हुए थे उसके जो डिफरेंट एब्जॉर्बेंस उसको नोट किया जाता है, एब्जॉर्बेंस देखा जाता है एट 430 नैनोमीटर पे उसको एब्जॉर्बेंस देखते हैं और इसके बाद कैलिब्रेशन कर्व बनाया जाता है और इसके बाद टेस्ट सैंपल का एब्जॉर्बेंस देखा जाता है और टेस्ट सैंपल का जो भी एब्जॉर्बेंस होगा उस एब्जॉर्बेंस से हम कंसंट्रेशन को डिटरमाइन कर सकते हैं अगेन एक्स्ट्रा प्लॉट करके उस कैलिब्रेशन कर्व में। तो इस तरीके से हम यूवी स्पेक्ट्रोस्कोपी से एचपीटीएलसी मेथड से हम diosgenin को क्वांटिटेटिवली एस्टिमेट कर सकते हैं। Thank you very much for watching this video.